Hello everyone, very good afternoon to all of you. आज के वीडियो में 24 दिसंबर 2023 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे और करंट अफेयर की जो पीडीएफ है ये Static GK के साथ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है, तो आप वहां से इसे ज्वाइन कर लीजिए। शुरू करेंगे आज का वीडियो, लेकिन पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे सवाल ये पूछा था कि महात्मा गांधी के द्वारा यह कौन सी जगह है जहां पर ग्रीन पैम्पलेट्स इशू किए गए थे ब्रिटिशर्स के खिलाफ। तो महात्मा गांधी ने यह जगह है गुजरात के अंदर राजकोट, जहां पर यह दिवस था 9 जुलाई अठारह सौ छियानवे। तो 1896 को महात्मा गांधी ने गुजरात के राजकोट में ये ग्रीन कलर के पैम्पलेट्स इशू किए थे और इसका मेन उद्देश्य ये था कि इन पैम्पलेट्स में ब्रिटिश हुकूमत जिस तरीके से साउथ अफ्रीका में भारतीयों के ऊपर अत्याचार कर रही थी, उनसे सिर्फ लेबरी का काम करा रही थी, तो वहां पर जितने भी भारतीयों का जो मानवाधिकार होते हैं उनका हनन किया जा रहा था ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा, तो उन सारी चीजों को यहाँ पर उजागर किया गया था इन पैम्पलेट्स में लिखकर। वो अलग की बात है, इसके बाद महात्मा गांधी की गिरफ्तारी हुई और महात्मा गांधी को, अ, ये जो ग्रीन पैम्पलेट्स हैं इनके, इनको एंटी गवर्नमेंट पॉलिसी भी करार दिया गया। तो ये दिवस आप ध्यान रखिएगा 9 जुलाई अठारह सौ छियानवे, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा चुका था, आने वाले समय में भी आपके किसी न किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब शुरू करेंगे आज के करंट अफेयर। अभी हाल ही में ये कौन है जिनके द्वारा एक नेशनल प्रोग्राम लॉन्च किया गया है आंगनवाड़ी कम क्रीक नई दिल्ली में? तो ये है स्मृति ईरानी। स्मृति ईरानी इस टाइम पर विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट मंत्रालय संभाल रही हैं और इन्होंने आंगनवाड़ी सह क्रेंच नाम का ये जो प्रोग्राम है इसका उद्घाटन नई दिल्ली से किया। इस प्रोग्राम का मतलब समझिए, देखिए क्रीच क्या होता है। क्रीच का मतलब होता है शिशु गृह, एक ऐसी जगह जहां पर जो बच्चे होते हैं उनका पालन पोषण किया जाता है। तो भारत सरकार अब ये चाहती है कि पूरे भारत भर में सत्रह हजार से ज्यादा शिशु गृह बनाए जाएंगे और ये जो शिशु गृह बनाए जाएंगे इनके लिए जो लेबर्स हैं उनका काम भी सिर्फ और सिर्फ महिलाओं को ही दिया जाए, इस बात का आश्वासन इसमें दिया गया है। तो इसमें दो तरफा फायदा होगा। पहली चीज तो ऐसी महिलाएं जो कि कार्य पर जाती हैं और उनके घर बच्चे जो घर पर हैं उनके बच्चों को यहाँ पर टेक केयर मिलेगी इन शिशु गृहों में। और दूसरा फायदा यह है कि इनको बनाने में महिलाओं को ही कार्य मिलेगा, उनकी ही आमदनी होगी। बेंगलोर एयरपोर्ट के अंदर यह कौन सा टर्मिनल है जिसको अभी हाल ही में यूनेस्को की तरफ से दुनिया के सबसे ब्यूटीफुल एयरपोर्ट्स में शामिल किया गया है? तो यूनेस्को ने यह है बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट और उसके अंदर टर्मिनल 2 को सबसे खूबसूरत एयरपोर्ट्स में डिक्लेयर किया हुआ है। और इससे पहले आपको बता दूं कि बेंगलोर का जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसे 2 साल पहले भारत का मोस्ट हाईटेक एयरपोर्ट भी डिक्लेयर किया गया था। अभी हाल ही में क्या आप बता सकते हो भारत का एक कौन सा एयरपोर्ट है जो कि पहला 100% सोलर एयरपोर्ट बन गया है? तो ये है कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट।
बाकी यूनेस्को की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में करी गई थी। हेडक्वार्टर है यूनेस्को का पेरिस और इसके डायरेक्टर जनरल हैं इस टाइम पे एंड्रू अजूले। क्या नाम है? एंड्रू अजूले। और ये जो एयरपोर्ट का टर्मिनल टू है, इनको स्पेशल प्राइस से सम्मानित किया गया है इनके इंटीरियर्स के लिए। इसकी जो भव्यता है, इसके बराबर पूरे भारत भर में किसी भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की भव्यता नहीं है, चाहे वो दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो, चाहे वो मुंबई एयरपोर्ट हो, कहीं पर भी। यह अभी हाल ही में कौन सा यूनेस्को अवार्ड है जो अवार्ड यूनेस्को की तरफ से भारत में स्थित रामबाग गेट और राम पार्ट्स प्रोजेक्ट को दिया गया है? देखिए रामबाग गेट कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है पंजाब में, ठीक है। और इसी तरीके की भारत की कुछ और भी धरोहरें हैं जिनको अभी तक सजो कर और संभाल कर रखा गया है। तो क्योंकि आज भी इन सारी चीज़ों को नॉर्मली लोग देख पा रहे हैं, फील कर पा रहे हैं, तो इसकी उत्कृष्टता के लिए यूनेस्को अवार्ड से सम्मानित किया गया है रामबाग गेट को। और यूनेस्को ने ये जो अवार्ड दिया है, इस अवार्ड का नाम है अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस। बाकी यूनेस्को के बारे में मैं आपको बता ही चुका हूँ। इतना ही नहीं, यूनेस्को के द्वारा ये जो अवार्ड्स हैं ये भारत के अलावा चाइना के भी कई सारी धरोहरों को दिए जा चुके हैं इससे पहले। ध्यान रखिएगा, कल मैंने आपको बताया था कि ये कौन से दो खिलाड़ी हैं जिनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न सम्मान से सम्मानित किया जाएगा, खेल का सर्वोच्च सम्मान। तो ये दोनों बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, चिराग शेट्टी और दूसरे हैं सात्विक साईराज रंकीरेड्डी। तो ये दोनों खिलाड़ी हैं जिनको खेल का सर्वोच्च सम्मान इस साल का दिया जाएगा। बाकी टोटल ऐसे 26 खिलाड़ी हैं जिनको अर्जुन अवार्ड के लिए नामित किया गया है और इनको सम्मानित किया जाएगा, इंक्लूडिंग मोहम्मद शमी क्रिकेट में। कश्मीर में चिल्लाए कला जो है, इसका महत्व क्या है? देखिए चिल्लाए कला कश्मीर में पता है किसको बोलते हैं? पहले तो आप ये जान लीजिए कि इसका संबंध किससे है। इसका संबंध है कठोर शीतकाल से। हर वर्ष 21 दिसंबर से शुरू होता है मनाना और इसके बाद ये 31 जनवरी तक मनाया जाता है। ये ऐसा है कि कश्मीर के अंदर ये जो 40 दिन होते हैं, ये 40 दिन सबसे कठिन माने जाते हैं। यहाँ पर बर्फबारी लगभग जारी रहती है और इतना मुश्किल हो जाता है जीवन, जिसकी वजह से इसको बोला जाता है वहाँ की लोकल लैंग्वेज में चिल्लाए कला। चिल्लाए कला का मतलब यह है 40 दिन मुश्किल के, ठीक है। तो कश्मीर में 40 दिन मुश्किल के शुरू हो गए हैं और ये चलेंगे 31 जनवरी तक। कश्मीर में इस टाइम पे गवर्नर कौन है? ये है मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा। कश्मीर के कई सारे पॉपुलर फोक डांस हैं, जिसमें कि एक तो राउफ नाच है, एक यहाँ पर चलता है डंडी नाच, एक यहाँ पर चलता है इसको बोलते हैं मंदिजास, और एक कूद नाच यहाँ पर चलता है। ये सारे फोक डांस हैं। हैकत भी यहाँ पर चलता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा। Static GK में कई बार आपसे डांस पूछ दिए जाते हैं कश्मीर के।
राष्ट्रीय गणित दिवस कौन सा दिन मनाया जाता है? यह दिवस अभी हाल ही में मनाया गया है 22 दिसंबर को। और यह दिवस इसलिए मनाया जाता है जो प्रख्यात मैथमेटिशियन श्री श्रीनिवास रामानुजन जो हैं, इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है 22 दिसंबर को। और इस साल कौन सी बर्थ एनिवर्सरी इनकी मनाई गई है? 136वीं एनिवर्सरी मनाई गई है। पहली बार यह दिवस मनाया गया था साल 2012 में, तब 125वीं बर्थ एनिवर्सरी इनकी मनाई जा रही थी। यह कौन सी कंपनी है जिसने अभी हाल ही में एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया है और इस एप्लीकेशन का नाम है पैट मित्रो एप्लीकेशन। और इस एप्लीकेशन को जो जूट का उत्पादन करने वाले किसान हैं उनके वेलफेयर के लिए लॉन्च किया गया है। तो यह है जेसीआई, जिसको बोलते हैं जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। अब ये जो एप्लीकेशन है ये करेगा क्या? देखिए, ये एप्लीकेशन ऐसे किसान जो कि जूट का उत्पादन करते हैं उनको मौसम की जानकारी देगा। वो बताएगा कि इस साल आप किस मौसम में जूट का उत्पादन करें, कितने दिन पहले कर लें क्योंकि बारिश होने के चांसेस हैं, इस तरीके की जानकारियाँ देगा। इतना ही नहीं, ये ये भी बताएगा कि कम से कम पैसे में, कम से कम लागत में आप ज़्यादा से ज़्यादा जूट की खेती का उत्पादन कैसे कर सकते हो, ऑर्गेनिक तरीके से आपको कैसे करना है खेती का उत्पादन। और इतना ही नहीं, इसके अलावा जैसे कि कौन सा कीटनाशक इस बार की फसल के लिए बेहतर होगा, किन प्रोडक्ट्स का आप बाजार से यूज़ ना करें, ये सारी बातें बताएगा। मतलब ओवरऑल गाइडेंस देगा किसानों को जूट की खेती के लिए पैट मित्रों। जेसीआई की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1971 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता और जेसीआई के डायरेक्टर जनरल हैं इस टाइम पे अजय कुमार जौली। अजय कुमार जौली। अभी हाल ही में भारतीय रेलवे का एक कौन सा जोन है जिसके द्वारा एक सेफ्टी फीचर लॉन्च किया गया है, पैनिक बटन, यह महिलाओं की सेफ्टी के लिए लॉन्च किया गया है। तो यह है सेंट्रल रेलवे, मध्य रेलवे के द्वारा पैनिक बटन एक नया फीचर लॉन्च किया गया। अब यह बटन है क्या समझिए। सेंट्रल रेलवे ने फैसला लिया है कि हर एक ट्रेन में जो महिला बोगी होती है उस बोगी के अंदर दो बटन लगे होंगे, आगे और पीछे। ये रेड कलर के बटन होंगे। अगर किसी भी महिला को किसी भी तरीके की दिक्कत आ रही है, वो पैनिक कर रही है, चाहे फिर कोई उसे परेशान कर रहा हो, हैरस करने की कोशिश कर रहा हो, इस तरीके की कोई भी समस्या है तो वो इस बटन को दबा दे। मिनटों के अंदर जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है उसके अधिकारी उस तक पहुंचेंगे। इतना ही नहीं, फैसला यह भी लिया गया है कि पूरे भारत भर के अंदर फर्स्ट फेज में 117 रेलवे स्टेशंस के अंदर दो बटन्स ऐसे लगाए जाएँगे। मतलब बोगी में तो लगाए ही लगाए जाएँगे, हर एक रेलवे स्टेशन में भी दो दो बटन लगे होंगे ऐसे करके पोल्स में। तो वहाँ पर भी महिलाएँ अगर किसी भी तरीके की ऐसी प्रॉब्लम फेस कर रही हैं तो उसे तुरंत जैसे ही वो प्रेस करेंगी, पास का जो आरपीएफ ऑफिस होगा उसी रेलवे स्टेशन का, वहाँ पे खबर चली जाएगी और आरपीएफ तुरंत वहाँ पर सहायता के लिए पहुँच जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा स्टेप है और इसको अप्लाई करने के लिए अभी एक वर्ष का समय लगेगा, पूरा एक साल लगेगा 117 रेलवे स्टेशन के अंदर इसको इंस्टॉल करने के लिए।
ये कौन है जिनको ईस्टर्न आर्मी कमांडर के रूप में नियुक्त किया गया है? ये नए ईस्टर्न आर्मी कमांडर अब से होंगे लेफ्टिनेंट जनरल आरसी तिवारी। और ये किसकी जगह लेंगे? तो ये सक्सीड कर रहे हैं आरपी कलिता को। किसको? आरपी कलिता। और कलिता जी जो है ये 31 दिसंबर को रिटायर हो रहे हैं और इनकी जगह पर आ जाएँगे आरसी तिवारी। आरसी तिवारी इससे पहले तीन कॉप्स की कमांड संभाल चुके हैं। ये पूरे उत्तर भारत एरिया के भी कमांडिंग ऑफिसर रह चुके हैं। बीएसई जिसको बोलते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, इसके नए चेयरपर्सन के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो अब से सीनियर आईएएस अधिकारी प्रमोद अग्रवाल जो है ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए चेयरपर्सन होंगे। और ये जिसको सक्सीड कर रहे हैं ये कौन है? ये है एस एस मुंद्रा। अभी तक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरपर्सन एस एस मुंद्रा थे। इनका कार्यकाल 16 जनवरी को खत्म हो रहा है और 16 जनवरी से प्रमोद अग्रवाल ही पदभार संभालेंगे। ध्यान रहे, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का चेयरपर्सन कौन होगा इसका फैसला सेबी लेती है, security and exchange board of India. पूरे भारत भर में शेयर से जुड़ा हुआ जितना भी बाजार है उन सबको मॉनिटर और कंट्रोल करता है सेबी। और सेबी की स्थापना कब करी गई थी? उन्नीस सौ बानवे में। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई। ये कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिनके द्वारा अभी हाल ही में पूरे राज्य के अंदर चार लाख चौंतीस हजार स्टूडेंट्स को 620 करोड़ की धनराशि से टैब्स प्रोवाइड करे गए हैं? तो ये डिजिटल टैब प्रोवाइड करे गए हैं आंध्र प्रदेश के अंदर वाई एस जगन रेड्डी के द्वारा। वाई एस जगन रेड्डी की सरकार ने आंध्र प्रदेश के अंदर करीब करीब साढ़े चार लाख स्टूडेंट्स को, जो कि क्लास एट्थ में पढ़ते हैं, उनको ये टैब्स देने का प्रॉमिस किया है। अगले दस दिन के अंदर ये टैब्स सारे स्टूडेंट्स तक पहुंचा दिए जाएँगे। और आंध्र प्रदेश में गवर्नर कौन है, क्या आप बता सकते हो? आंध्र प्रदेश में गवर्नर है इस टाइम पे एस अब्दुल नजीर। कौन है? एस अब्दुल नजीर। आप सभी मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा की आईडी है ऊपर लिखी हुई है, Varun Awasthi zero seven. अभी हाल ही में कौन सी भारतीय हैं जिनको मिस कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल 2023 का टाइटल दिया गया है? तो ये जो आपको पिक्चर में दिखाई दे रही हैं ये है आस्था रावल। आस्था रावल इस बार मिस कॉन्टिनेंट इंटरनेशनल 2023 का क्राउन जीत चुकी हैं। ये जो पर्टिकुलर इवेंट था, ये इस बार जो इवेंट था इसका, ये पांचवां संस्करण था, फिफ्थ एडिशन, लेकिन भारत में ये पहली बार आयोजित किया गया। इस बार इसको नई दिल्ली में आयोजित किया गया और कई सारे एशियन कंट्रीज ने यहाँ पर हिस्सा लिया, जैसे कि भूटान हो गया, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, इन सभी देशों ने यहाँ पर हिस्सा लिया। और एक तरीके से महिलाओं के लिए ये करियर में अलग द्वार खोलेगा मिस कॉन्टिनेंटल इंटरनेशनल टाइटल। ये हर वर्ष आयोजित किया जा रहा है पिछले पांच वर्षों से।
अभी हाल ही में कोटक लाइफ इंश्योरेंस के द्वारा एक नई इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च करी गई है, जिसका नाम क्या है? तो इन्होंने ट्यूलिप नाम का एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है इंश्योरेंस में। इस इंश्योरेंस के तहत जो कोटक इंश्योरेंस है, उनका कहना है कि अगर आप दसवें साल के लिए या ग्यारह साल के लिए या बारह या फिर तेरह साल के लिए, इन ये चार ऑप्शन है, इनमें से आप कोई भी पॉलिसी इनसे कराते हो तो इस केस में आपका जितना भी पैसा होगा प्रीमियम का, मैच्योरिटी अमाउंट उसका डबल आपको मिलेगा। मतलब अगर आपने सौ रुपये जमा किया है और इतने साल तक अगर आपने इनके साथ पॉलिसी रखी है तो आपको दो सौ रुपये मिलेंगे मैच्योरिटी अमाउंट के तौर पर। और साथ में खास बात यह है कि आप इसमें प्रोटेक्शन प्लान भी ले सकते हो और ग्रोथ प्लान भी ले सकते हो वेल्थ के बेसिस पर। मतलब अगर आपको अपना पैसा बचाना है टैक्स वगैरह, तो उस केस में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो और इन्वेस्टमेंट के तौर पर भी यूज़ कर सकते हो और पर्टिकुलर आप इंश्योरेंस भी ले सकते हो, जैसे कि एक्सीडेंटल कवरेज हो गया और बीमारियों वाला कवरेज हो गया, ये सारी चीज़ें भी आप इनसे ले सकते हो। कोटक लाइफ इंश्योरेंस जो है, इसकी स्थापना साल 2001 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके सीईओ हैं इस टाइम पे महेश बाला सुब्रमण्यन। महेश बाला सुब्रमण्यन। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि नेहा ठाकुर एक काफी बड़ा नाम है, अभी कुछ टाइम पहले सुर्खियों में भी थी और इन्होंने एशियन गेम्स में भारत की तरफ से सिल्वर मेडल जीता है। तो नेहा ठाकुर कौन सा खेल खेलती हैं? स्प्रिंट, स्क्वैश, सेलिंग या फिर शूटिंग? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। 2024 के किसी भी एग्जाम के लिए आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से मेरा कोर्स अवेल कर सकते हैं। आज एक बड़ा अनाउंसमेंट है, वो ये है कि 25 दिसंबर लगते ही, मतलब आज रात 12 बजे से 50% डिस्काउंट आपको हर एक बैच में मिल रहा है और ये ऑफर केवल 24 घंटे के लिए अवेलेबल रहेगा। 25 की रात 12 बजे से लेकर 26 की रात 12 बजे तक। तो आज रात 12 बजे से लेकर कल रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप एग्जाम इंजन में कोई भी बैच अवेल करते हैं, उसमें फ्लैट 50% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और कूपन कोड भी कुछ टाइम पहले ही आपको मैंने शेयर कर दिया था, कम्युनिटी पर भी मैं शेयर कर दूंगा फिर से, तो वहां पर भी आप देख लीजिएगा। वैसे कूपन कोड लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप जैसे ही वहां पर जाएंगे तो कोर्स में ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा डायरेक्ट डिस्काउंट का, तो आप इसे अवेल कर लीजिए। ये बैच आपके लिए अगर महंगा पड़ रहा था तो अच्छा मौका है, आप इसे अवेल कर सकते हैं। जीएसजीके के इस Foundation Batch में 2024 के सभी एग्जाम्स, चाहे वो एसएससी के हों, चाहे वो स्टेट के कोई भी एग्जाम हो, उनको टारगेट करते हुए history, polity, geography, science, economics, computer और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये सारा कुछ कवर किया हुआ है मैंने यहाँ पर। आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।